स्वागत है आपका Unofficial karyalay में। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप कैसे अपने करंट worksheet के डेटा को Power Query की मदद से transform और लोड कर सकते हैं। तो दोस्तों, मैंने यहाँ पर एक स्प्रेडशीट ओपन कर ली है जिसमें मेरे पास तीन टैब हैं। पहले टैब में हमारा जो डेटा है ये एक, ये एक Tabular फॉर्म में है। आप देख सकते हैं कि ये ना तो मैंने किसी नेम रेंज में कन्वर्ट किया है, ना ही किसी टेबल में कन्वर्ट किया है। शीट टू में मेरे पास जो डेटा है ये एक टेबल में कन्वर्टेड है और इस टेबल का नाम, टेबल का नाम है डेटा इन टेबल। इसके बाद तीसरा जो डेटा सेट है ये एक नेम रेंज में मैंने इसे कन्वर्ट कर लिया हुआ है। तो नेम रेंज में कन्वर्ट करने के लिए सिंपली मैंने इस टेबल को सिलेक्ट कर लिया और यहाँ पर इसे एक नाम दे दिया डेटा एन आर। तो दोस्तों, अब हम देखते हैं कि अगर हम इन तीनों डेटा को एक एक करके Power Query में ओपन करेंगे तो क्या डिफरेंस है इस, इसमें और हम कैसे इसे कर सकते हैं और क्या इसके बेनिफिट्स हो सकते हैं Power Query के थ्रू transform करने के। दोस्तों, सबसे पहले तो मैं worksheet वन पर आ जाता हूँ, डेटा टैब में चले जाएंगे और यहाँ पर हमें एक ऑप्शन मिल जाता है फ्रॉम टेबल और रेंज, तो मैं इसके ऊपर क्लिक कर दूंगा। क्योंकि हमारा ये जो डेटा सेट है ये एक Tabular फॉर्म में है, ये किसी टेबल में कन्वर्टेड नहीं है, ना ही किसी नेम रेंज में, इसीलिए Power Query editor इसे लोड करने से पहले हमें फोर्सफुली इसे टेबल में कन्वर्ट करने के लिए बोल रहा है। तो यहाँ पर हमारे पास create table dialog box open हो गया है। ये Tabular डेटा अगर हमें करंट शीट में से किसी भी नॉर्मल Tabular डेटा को लोड करना है Power Query editor में, तो उसके लिए हमें इसे कंपलसरीली टेबल फॉर्मेट में कन्वर्ट करना ही होता है। तो मैं इसे टेबल में कन्वर्ट कर लेता हूँ। टेबल में कन्वर्ट करने के बाद Power Query editor लोड होगा और कुछ इस तरह से ओपन हो जाएगा। दोस्तों, ये जो हमारा Tabular डेटा है वो पहले तो टेबल में कन्वर्ट हो गया और उसके बाद यहाँ पर लोड हो गया। तो आप देख सकते हैं कि सोर्स फाइल हमारी जो है टेबल ही है, तो इसने ज़्यादा यहाँ पर कुछ अप्लाई नहीं किया चेंजेस, सिंपली यहाँ पर इसे इसके डेटा टाइप्स असाइन कर दिया, जैसे कि यहाँ पर डेट, आइटम्स और सेल्स रिप्रेजेंटेटिव को टेक्स्ट में कर दिया, क्वांटिटी और प्राइस को इसने होल नंबर में कर दिया और कमीशंस को डेसिमल में कर दिया, जो कि करेक्ट है। दोस्तों, एक चीज़ हमेशा ध्यान में रखने वाली बात है यहाँ पर कि अगर आप कोई भी नॉर्मल Tabular डेटा को लोड करेंगे सेम worksheet से सेम worksheet में, तो आपको उसे टेबल में कन्वर्ट करना ज़रूरी है। अगर आप यही किसी अलग शीट से Tabular डेटा को उठाते तो ये आपको उसे कन्वर्ट करने के लिए नहीं बोलता टेबल में, बल्कि उसे वो डायरेक्टली पावर एडिटर में लोड कर देता। तो दोस्तों, अभी इसमें मैंने कोई चेंजेस किए नहीं हैं, तो इसका जो यूज़ केस बनता है ये बनता है कि अगर आपको करंट डेटा से डेटा को पावर एडिटर में ओपन करना है और दो टेबल को मर्ज करना है या फिर अपेंड करना है, तो उस टाइम पे करंट Workbook से डेटा लेना काफ़ी यूज़फुल होता है, जो कि हम अपनी अगली वीडियो में कवर करेंगे, मर्ज Query और अपेंड क्वेरीज को आप, आप कैसे उसे कर सकते हैं। तो अभी के लिए मैं इसे क्लोज कर देता हूँ और नेक्स्ट टैब पर चले जाएंगे हम अपने, यहाँ पर हमने डेटा को ऑलरेडी टेबल फॉर्म में रखा हुआ है। तो अब हम इसे लोड करके देखते हैं कि हमें यहाँ पर क्या ऑप्शंस आते हैं। तो इसे मैं फ्रॉम टेबल एंड Query पर क्लिक कर दूंगा। Power Query editor यहाँ पर डायरेक्टली ओपन हो गया क्योंकि हमारा जो डेटा है वो ऑलरेडी टेबल के फॉर्म में ही है। तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पर भी उसने सेम स्टेप्स ही अप्लाई किए हुए हैं। यहाँ पर खाली चेंज टाइप करना था उसे, क्योंकि डेटा ऑलरेडी टेबल फॉर्म में था, तो यहाँ पर कुछ ज़्यादा है नहीं। सबसे बेस्ट वे जो है डेटा को लोड करने का Power Query editor में वो ये है कि आप टेबल से उसे लोड करें, क्योंकि यहाँ पर काफ़ी कम ऑपरेशंस आपको करने होते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पर इसने जो डेटा टाइप्स असाइन किए हुए हैं वो भी सही असाइन किए हुए हैं। तो Table से डेटा को लोड करने के ये कुछ एडवांटेजेस होते हैं। तो मैं इसे क्लोज करता हूँ। फाइनली हम देखते हैं कि नेम रेंज को हम जब Power Query editor में लोड करते हैं तो हमें क्या ऑप्शंस आते हैं यहाँ पर। तो फ्रॉम टेबल एंड रेंज पर क्लिक कर देंगे, पावर एडिटर डायरेक्टली ओपन हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर हमने ऑलरेडी नेम रेंज क्रिएट कर रखी हुई है, तो इसलिए उसने डायरेक्टली ओपन कर लिया। तो दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर इसने एक एडिशनल स्टेप परफॉर्म किया है। तो हमारा जो सोर्स डेटा था कुछ इस तरह से था। तो सोर्स डेटा जब इसने पिक किया Power Query ने, तो वो समझ नहीं पाया कि हमारा हेडर है या नहीं है डेटा में, तो उसने एज इज इसे लोड कर दिया। फिर सेकंड स्टेप में इसने समझा कि हमारा जो पहला रो है वो हमारे पूरे डेटा सेट से अलग है, इसीलिए उसने पहले रो को प्रमोट कर दिया और फिर उनके टाइप्स को चेंज कर दिया, डेटा टाइप्स को, और करेक्ट डेटा टाइप्स यहाँ पर असाइन कर दिया। जिससे आप देख सकते हैं कि हमारा जो टेबल में डेटा टाइप्स असाइन हुए थे वही सेम असाइन किया है यहाँ पर उसने। तो दोस्तों ये थे कुछ अलग-अलग तरीके जिससे आप डेटा को Power Query में सेम worksheet से लोड कर सकते हैं। उम्मीद है कि आपको कुछ नया सीखने मिला होगा इस वीडियो से। अगले वीडियो में हम मर्ज क्वेरी और अपेंड क्वेरीज को सीखेंगे, जिससे आपको ये समझ में आएगा कि करंट worksheet से डेटा लेने के और क्या-क्या एडवांटेजेस हो सकते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल Unofficial karyalay को ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.